देहरा दून में तेज रबतार ने एक बार फिर तांडव मचाया है बड़े हाथसे की खबर थाना पटे लगर छेतर से आ रही है यहाँ सुबह चंदर्मणी चौक पर एक बेकाबू ट्रक ने कई लोगों को रौन दिया है हाथसे में एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई है जबकि कई लोग इसमें घायल हो गए है सूचना पर पुलिस पहुची और पुलिस ने सबसे पहले रेस्क्यू अभियान चलाया और उसके बाद घायलों को अस्पिताल में भर्ती कराया आपको बता दें कि सारनपूर की ओर से आर एक वेकाबू ट्रक ने चंदरबधनी के पास तीन मोटर साइकल सवार और रेडी सहीत एक दुकानदार को पुचल दिया इस्तानिय लोगों ने हाथसे की सूचना पुलिस को दी सूचना पर पहुची पुलिस ने घायलोगों का रेस्क्यू कर अस्पिताल भुजवाया वहीं मौके पर एक वाइक सवार की मौत हो गई है बताया जा रहा है कि पुलिस मामले की जांच में जुट गई है और समद्रिश्टी में माना जा रहा है कि ट्रक के ब्रेक फेल हुए है क्योंकि ट्रक चालक कापी दूर से ही हौर्न देतावा आ रहा था पुलिस की कारवाई लगातार जारी है वहीं मिर्तक का सब कबजे में ले लिया गय है और घायल की हालत भी ना जुट पताई जा रही है